आज शेयर कर रही हूँ बिना आटा गूथे गेहूं के आटे से बने namak pare की recipe, जिसे आप दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होता है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। आप 10 मिनट में बहुत सारे namak pare बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो चलिए बिना देर किए हुए आज की मज़ेदार recipe शुरू करते हैं। अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले गैस पर रखें एक कढ़ाई या फिर पैन और उसमें डालेंगे दो कप के करीब पानी। पानी का मेज़रमेंट आप किसी भी कप या कटोरी से कर सकते हैं। सबसे पहले पानी में एक उबाल आ जाने देंगे। जैसे ही पानी में एक उबाल आ जाए, इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब विनेगर। विनेगर डालने से namak pare दो महीने तक बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं। फ्लेवर के लिए डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच अजवाइन और आधा छोटा चम्मच कलौंजी। कलौंजी डालने के बाद अब मैं यहाँ डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच चीनी। चीनी डालने से namak pare का टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ थोड़े से मसाले, जैसे कि आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और तीखे के लिए आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। कलर के लिए डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और थोड़ा सा डाल रही हूँ कूटा हुआ काली मिर्च का पाउडर। आप चाहें तो सारे मसाले को क्रश करके भी डाल सकते हैं। एक चम्मच के करीब मैं यहाँ डाल रही हूँ सफ़ेद तिल। तिल डालने से namak pare में थोड़े से क्रंच आते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और दो चम्मच के करीब मैं यहाँ तेल डाल रही हूँ। इससे ज़्यादा आप तेल का इस्तेमाल ना करें। सभी चीज़ों को डालने के बाद अब मैं यहाँ डाल रही हूँ गेहूँ का आटा। तो जिस कप से हम दो कप पानी इस्तेमाल किए हुए थे, उसी कप से हम यहाँ डेढ़ कप गेहूँ का आटा इस्तेमाल करेंगे। इस मेज़रमेंट को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा। सबसे पहले एक कप गेहूँ का आटा डालने के बाद गैस का फ्लेम एकदम लो कर दीजिएगा और इसको अच्छे तरीके से कर दीजिएगा मिक्स। जैसे ही एक कप गेहूँ का आटा अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए, इसमें आधा कप और गेहूँ का आटा डाल के इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। एक ही बार में आप सारे आटे को ना डालें, नहीं तो इसमें गुठलियाँ बनना शुरू हो जाएगा। इसीलिए थोड़ा-थोड़ा आटा डालते जाएं और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए कितना सॉफ्ट सा डो हमारा बन के रेडी हो चुका है। जब इस तरीके से ये डो पैन को छोड़ने लगे तो इसे पैन में फैला के गैस को बंद कर लेंगे और इसे एकदम ठंडा हो जाने देंगे। जब तक एक वो ठंडा हो रहा है तब तक एक छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। एक कटोरी में मैं यहाँ डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो एक चम्मच आप मैदा भी ले सकते हैं, लेकिन कॉर्नफ्लोर से ये namak pare बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। तो अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर है तो ज़रूर डालिएगा। और एक चम्मच के करीब तेल डाल के इसका हम एकदम पतला सा बैटर बना कर रेडी कर लेंगे। अब देखिए ये डो हमारा अच्छे तरीके से ठंडा हो चुका है, यानी कि हाथ के सहने लायक हो चुका है। तो इसे थोड़ा सा मसल के हम चिकना कर लेंगे और जिस तरीके से घर में रोटी बनाते हैं बिल्कुल उतना ही छोटा-छोटा हम लोई बना के रेडी करेंगे। अगर आप गेहूं के आटे को गूँथिएगा ना तो कभी भी आप इतना सॉफ्ट नहीं गूँथिएगा। तो देखिए ये कितना सॉफ्ट बन के रेडी हुआ है। तो इसी तरीके से लोई बना लेंगे और इसे बेलने के लिए कोशिश की जाए कि बिना सूखा आटा लगाए आप बेलें। अगर बेलने में परेशानी हो रही है तो ही आप सूखा आटा लगाएं। और जितना पतला हम रोटी बनाते हैं बिल्कुल उतना ही पतला हम रोटी बेल के रेडी कर लेंगे। और इसके ऊपर हम डालेंगे कॉर्नफ्लोर का पेस्ट। तो थोड़ा-थोड़ा ही पेस्ट डाल के पेस्ट को चारों तरफ फैलाएं। ज़्यादा पेस्ट का इस्तेमाल ना करें, थोड़ा ही पेस्ट डालें और पेस्ट को चारों तरफ अच्छे तरीके से फैला दें।
अब जिस तरीके से हम स्क्वायर शेप का पराठा बनाते हैं, बिल्कुल इसको इसी तरीके से फोल्ड कर लेंगे और इस तरीके से लंबे शेप में हम इसे बेल लेंगे। देखिए मुझे यहाँ बेलने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था तो मैं यहाँ सूखा आटा लगा ली हूँ। जब आपको बेलने में परेशानी हो जाए तभी आप यहाँ सूखा आटा लगाएं। एक बार हम इसको और बेलने के बाद फोल्ड कर देंगे और इसके ऊपर फिर से लगा देंगे कॉर्नफ्लोर का पेस्ट और इसके ऊपर अच्छे तरीके से हम दबा देंगे। दबाने के बाद बेलन की मदद से इसे एकदम हल्के हाथों से बेल के थोड़ा सा हम फैला देंगे। किनारों को दोनों तरफ से काट के हटा देंगे और इस तरीके से पतले पतले namakpare के शेप में काट के रेडी कर लेंगे। आपको जिस भी शेप में काटना है आप उस शेप में बना सकते हैं। बारी आती है इसको फ्राई करने के लिए। तो फ्राई करने के लिए सबसे ज़्यादा ध्यान में जो रखने वाली बात है वो तो तेल का टेम्परेचर है और गैस का फ्लेम है। तो गैस का फ्लेम यहाँ हाई रखिएगा और तेल अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए। जब आप इसमें एक पीस डालें तो अच्छे तरीके से तेल में बबल आना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें। अगर आपको लगे कि ये ठंडा है, यानी कि तेल में डालने के बाद आपको लगा कि टूट रहा है, तो गैस का फ्लेम एकदम हाई कर दे। और हाई करने के बाद जब ये सारे namakpare तेल के ऊपर आने लगे तब गैस का फ्लेम आप मीडियम कर लें। और इसे namakpare को तेल में डालने के बाद इसे तुरंत ना पलटे, जब सारे namakpare तेल के ऊपर आ जाए तभी आप इसे पलट सकते हैं। एक बार इस तरीके से namakpare बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बिना मेहनत के आप 10 मिनट में एक डब्बा बना के रेडी कर सकते हैं और बहुत फटाफट से भी बन जाती है, बनाने में कोई भी मेहनत भी नहीं होता है। तो देखिए मैं इसे कितने आसानी तरीके से पलट पा रही हूँ, एक भी namakpare टूटते नहीं हैं। इसे फ्राई करते समय थोड़े थोड़े देर पे आप इसे पलटते रहें ताकि आपको तेल का टेम्परेचर पता चलता रहे। तो आप देखिए मैं यहाँ कितने अच्छे तरीके से इसे फ्राई कर ली हूँ, बिल्कुल ये गोल्डन ब्राउन कलर के हो चुके हैं। तो बस किसी भी छन्नी में हम इन सारे namakpare को निकाल लेंगे। इसे निकालने के बाद टिश्यू पेपर पर रखें ताकि इसके अंदर जितना भी ऑयल हो वो सारे अब्जॉर्ब हो जाए। अब बस इतना ही गरम तेल में मैं दूसरे बैच को भी अच्छे तरीके से फ्राई कर लूँगी। और देखिए दूसरा बैच भी मेरा काफ़ी अच्छे तरीके से फ्राई हो रहा है। देखिए कुछ ही मिनटों में मैं यहाँ कितने सारे namakpare बना के रेडी कर ली हूँ। जब ये namakpare अच्छे तरीके से ठंडा हो जाए तो किसी भी जार के बोतल में आप इसे डाल के दो महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ये ख़राब नहीं होते हैं। और देखिए कितने क्रिस्पी ये बन के रेडी हुए हैं। तो recipe अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा।